सुई और Johnsy दो artist थे और वो दोनों एक छोटे से फ्लैट में इकट्ठे रहते थे। लेकिन एक बार Johnsy को नवंबर के महीने में निमोनिया हो गया। Johnsy बेड पर लेटी लेटी खिड़की से बाहर ही देखती रहती थी। एक बार सुई ने डॉक्टर को बुलाया। वैसे तो वह डॉक्टर वहाँ रोज आता था।
सुई, जरा एक बार साइड में तो आना।
क्या क्या हुआ डॉक्टर?
सुई, क्या कोई ऐसी बात है जिसे Johnsy परेशान हो रही है?
नहीं डॉक्टर, ऐसी कोई बात नहीं है।
सुई, मुझे ऐसा लगता है कि उसने ये मान लिया है कि अब वो कभी ठीक नहीं होगी। वो जीना नहीं चाहती। अब उसमें जीने की कोई भी आशा नहीं है। और अगर वो जीना नहीं चाहती तो मेरी ये दवाइयाँ बेकार हैं। मेरी इन सब दवाइयों का उस पर कोई असर नहीं रहेगा। चलता हूँ।
अब से सुई Johnsy का ध्यान अपनी ओर ही करने लगती कि वो किसी भी बात में इंटरेस्ट ले और उसे जीने की कुछ आशा हो। अरे Johnsy, अरे तुमने मीना आंटी की ड्रेस देखी? उफ, लेकिन Johnsy सुई की किसी भी बात में इंटरेस्ट नहीं ले रही थी। एक बार सुई Johnsy के कमरे में ड्राइंग बोर्ड लाई और ड्राइंग करने लगी। फिफ्टीन, फोर्टीन, थर्टीन। अचानक सुई ने Johnsy की आवाज़ सुनी और उसके पास गई। Twelve, eleven, ten, nine, eight, seven. सुई भी खिड़की के बाहर देखने लगी। सुई ने खिड़की के बाहर पत्तों की बेल को देखा। बाहर तेज हवा होने के कारण बेल के पत्ते एक एक करके गिर रहे थे। Johnsy, ये सब क्या है? सिक्स। इस बेल के पत्ते आज बहुत जल्दी जल्दी गिर रहे हैं। तीन दिन पहले इस बेल पर कम से कम सौ पत्ते होंगे और अब तो देखो, अब तो सिर्फ पांच पत्ते रह गए हैं। हाँ Johnsy, ये ऑटम का सीजन है, पत्ते तो गिरेंगे ही। जब आखिरी पत्ता गिरेगा तब मैं भी मर जाऊंगी। ओह, ये क्या पागलपन है Johnsy, इन पत्तों का तुम्हारी सेहत से क्या लेना देना है? डॉक्टर बिल्कुल श्योर है कि तुम जल्द ही ठीक होने वाली हो। स्यू किचन में जाती है और Johnsy के लिए बाउल में सूप लेकर आती है। मुझे सूप नहीं चाहिए, मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं लग रही। अब सिर्फ चार पत्ते रहते हैं। मुझे रात होने से पहले आखिरी पत्ते को गिरते हुए देखना है।
पता नहीं कब गिरेगा ये। स्यू Johnsy के बेड पर बैठती है और उसे किस करती है। Johnsy, तुम नहीं मरोगी, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा। लेकिन मैं कर्टन भी तो नहीं कर सकती ना। मेरी पेंटिंग अभी तक कंप्लीट नहीं हुई और पेंटिंग बनाने के लिए मुझे लाइट की ज़रूरत है। मैं जल्द ही पेंटिंग ख़त्म करके हमारे लिए पैसे भी ले आऊँगी। लेकिन Johnsy, मेरी प्यारी दोस्त, तुम खिड़की के बाहर नहीं देखोगे जब तक मैं अपनी पेंटिंग ख़त्म नहीं कर लेती। प्रॉमिस करो। ठीक है, तुम जल्द ही अपनी पेंटिंग ख़त्म करो। मैं आखिरी पत्ता गिरते हुए देखना चाहती हूँ। मैं बहुत थक गई हूँ। अभी तो मुझे मरना भी है, सो जल्दी जाओ। Johnsy, सोने की कोशिश करो। मैं एक ओल्ड मीनार पेंट करने जा रही हूँ और मैं ब्राह्मण को मॉडल बनने के लिए बुला लूँगी। स्यू ब्राह्मण को बुलाने नीचे चली जाती है, जो कि उसके ग्राउंड फ्लोर पर रहता था। वह ब्राह्मण साठ साल का था। उस ब्राह्मण का सपना था कि वो कोई मास्टरपीस पेंट करे, लेकिन उसका सपना सपना ही रह गया था। स्यू आज घर में हुई सारी बात उस ब्राह्मण को बताती है।
क्या वो ऐसी बातें कर रही थी?
उसे बहुत तेज बुखार है और ना ही वह कुछ खा रही है और ना ही पी रही है। मुझे Johnsy की बहुत फिक्र हो रही है।
मैं Johnsy को देखना चाहता हूँ, उसकी हालत कैसी है?
चलो चलते हैं। जब वो कमरे में आते हैं, देखते हैं कि Johnsy तो सो रही है। वे दोनों दूसरे कमरे में चले जाते हैं। जब वो बाहर देखते हैं तो वहाँ पर सिर्फ़ एक ही पत्ता होता है। बहुत ज़्यादा ठंड होती है और बहुत तेज बारिश आ रही होती है। मौसम को देखकर शिव और ब्राह्मण को यकीन हो जाता है कि ये आखिरी पत्ता भी गिरने वाला है। ब्राह्मण भी ये सब देखता है, लेकिन कुछ नहीं कहता और चुपचाप अपने घर में चला जाता है। जब सुबह होती है तो Johnsy सबसे पहले बाहर देखती है, लेकिन वो देखती है कि कर्टन तो बंद है, तो वो स्यू से कहती है, स्यू मेरे लिए इन कर्टन्स को खोल दो प्लीज़। स्यू कर्टन्स को खोल देती है और वो बहुत ही नर्वस होती है। ओह स्यू, मुझे यकीन नहीं होता, बाहर देखो, अभी भी एक पत्ता है। वह पत्ता बहुत ही सुंदर, हरा भरा, कितना अच्छा लग रहा है। मुझे यकीन नहीं होता, रात को इतनी आंधी तूफान में भी, इतनी तेज बारिश होने के कारण भी ये पत्ता नहीं गिरा, ये अभी भी है। रात को जब मैं सो रही थी तो मुझे बहुत तेज हवा की और बहुत तेज बारिश की आवाज़ भी सुनाई दे रही थी। मुझे लगा कि सुबह तक ये पत्ता गिर जाएगा और फिर मैं भी मर जाऊंगी।
नहीं Johnsy, तुम नहीं मरोगी। तुम्हें अपने दोस्तों के खातिर जीना होगा। क्या तुमने कभी सोचा है कि अगर तुम मर गई तो मेरा क्या होगा? Johnsy खुश हो जाती है और सो जाती है। Johnsy हर एक घंटे बाद खिड़की के बाहर झाँक कर देखती थी, लेकिन वो पत्ता वो तो अभी भी वहीं पर था। रोज एक बहुत तेज आंधी तूफ़ान आता था, जिससे Johnsy को यकीन हो जाता था कि वो पत्ता तो गिर गया होगा, लेकिन आंधी तूफ़ान खत्म होने के बाद जब वो देखती थी तो वो पत्ता तो वहीं पर होता था। स्यू स्यू, जल्दी आओ। क्या हुआ? मैं बहुत बुरी हूँ। तुमने मेरी देखभाल की और मैंने तुम्हारे साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया। इस आखिरी पत्ते ने मुझे सिखा दिया कि हमारी लाइफ में बहुत मुसीबतें आती हैं, लेकिन हमें उनसे डरना नहीं चाहिए, बल्कि उनका डटकर मुकाबला करना चाहिए। मुझे ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई। स्यू और Johnsy गले लग जाते हैं। अब स्यू Johnsy के बालों में कंघी भी करती है और उसके लिए बहुत तेज गरम सूप भी लाती है। दोपहर को जब उनके घर में डॉक्टर आता है,
स्यू, अब Johnsy के मन में जीने की इच्छा हुई है। अब मुझे पूरा भरोसा है कि वो जल्द ही ठीक भी हो जाएगी। चलो, अब मैं चलता हूँ। मुझे नीचे ब्राह्मण को देखने भी जाना है। उसे भी निमोनिया हो गया है। लेकिन मुझे डर है, क्योंकि अब मुझे नहीं लगता कि वो ब्राह्मण बच पाएगा। चलता हूँ।
अगली सुबह, Johnsy, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ। आज सुबह ही ब्राह्मण की डेथ हो गई है। उसे भी निमोनिया हो गया था। वो सिर्फ़ दो दिन के लिए बीमार था। पहले दिन जनीटा ने ब्राह्मण को उनसे उसके बेड पर पाया था। उनके कपड़े, जूते गीले थे। वो ठंड से कांप रहे थे। वो उस भयानक रात में बाहर थे। उन्होंने उनके बेड के पास ही एक सीढ़ी को भी देखा था। वहाँ पर कुछ पेंटिंग ब्रशेस भी रखे थे और उस लैडर के पास ग्रीन और येलो पेंट भी फर्श पर गिरे हुए थे। Johnsy, तुम बाहर देखो, उस पत्ते को देखो जो गिरा नहीं था। क्या तुम्हें पता है, इतनी तेज आंधी तूफ़ान होने के कारण भी वो पत्ता क्यों नहीं गिरा?
ध्यान से देखो, इतनी तेज हवा के कारण भी ये पत्ता हिल नहीं रहा, ये एक जगह पर ही है। उस दिन मैंने ब्राह्मण को तुम्हारी मन की बात बताई। उस ब्राह्मण ने यह पत्ता रात को इतनी ठंड में सिर्फ़ तुम्हारे लिए वो पत्ता पेंट से बनाया है। और पूरी रात ठंड में रहने के कारण उन्हें निमोनिया हो गया और उनकी डेथ हो गई है।